तो hello engineers, Bridge Construction Training Institute में मैं engineer Gaurav Sahu corporate trainer आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन रहने वाला है दिवाली स्पेशल, मतलब कि इंट्रोडक्शन टू हाईवे और हाईवे Layers में क्या-क्या Layers रहती है हमारी flexible pavement में, इसके बारे में बात करेंगे। और इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, इसमें आपके लिए खास ऑफर है जो आपके करियर और स्किल्स को बढ़ाने में आपकी काफी ज्यादा मदद करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों इंडिया में अगर मैं सबसे बड़े हाईवे प्रोजेक्ट्स की बात करूं तो, तो आपको देखने मिलेगा गति शक्ति मास्टर प्लान, जो कि लगभग 100 लाख करोड़ रुपए का सिर्फ हाईवे प्रोजेक्ट है। इसके साथ में आपको देखने मिलेगा भारत माला प्रोजेक्ट, जो लगभग पचपन हजार करोड़ का हाईवे प्रोजेक्ट है। तो ऐसे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स को एग्जीक्यूट करने के लिए नीड होती है बहुत सारे सिविल इंजीनियर्स के वर्कफोर्स की। बट इंडस्ट्री चाहती है सिविल इंजीनियर्स को हायर करना, बट सिविल इंजीनियर्स में ही कहीं ना कहीं स्किल की कमी है। तो क्या है वो कमी, उसके बारे में आगे इस वीडियो में जानेंगे। उसके पहले जान लेते हैं हमारे flexible pavement के Layers क्या-क्या होते हैं और उसकी इंपॉर्टेंस क्या-क्या होती है। तो सबसे पहले जान लेते हैं हमारा सबसे पहला बॉटम लेयर, जो कि हमारा सब ग्रेड। अब सब ग्रेड को हम फाउंडेशन लेयर भी कहते हैं। जैसे कि हमारे घर की नींव जो फाउंडेशन रहती है वो सारा लोड ट्रांसफर करती है हमारे अर्थ में, ठीक वही काम हमारा सबग्रेड भी करता है, जो कि जितना भी हैवी ट्रैफिक, साथ ही साथ लाइव लोड, डेड लोड, जितना भी लोड है वो अर्थ में ट्रांसफर करने का काम करता है। इसलिए जो हमारा सबग्रेड की जो लेयर रहती है इसकी थिकनेस भी सबसे ज्यादा होती है। जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे तो लगभग यहाँ पे 500 mm की थिकनेस यहाँ पे दी हुई है। अब आप इंजीनियर्स को ये कंफ्यूजन आ सकता है कि सबग्रेड के नीचे तो एक एम्बैंकमेंट भी होता है, तो एम्बैंकमेंट जरूर होता है बट वो एक लेयर नहीं होता। एम्बैंकमेंट का काम ये रहता है जो हमारा अर्थ हमें मिला रहता है सर्वे के बाद हाईवे कंस्ट्रक्शन के लिए, वो हो सकता है कहीं पे बहुत ज्यादा अंडुलेशन हो, मतलब कि कहीं पे हमें कटिंग फिलिंग करने की जरूरत हो। तो जब हम वो कटिंग फिलिंग करते हैं और उस अर्थ को बिल्कुल स्मूथ कर देते हैं, मतलब एक लेवल में ले आते हैं, वो हमारा एम्बैंकमेंट होता है। एम्बैंकमेंट में हम नॉर्मल जो हमारा लोकली अवेलेबल सॉइल रहता है उसको भरते हैं। यहाँ पे जो हमारा सबग्रेड है इसमें हम बाहर से सॉइल लेकर आते हैं, थोड़ी अच्छी क्वालिटी का सॉइल लेके आते हैं, इवन ग्रेड का सॉइल लेके आते हैं और उसको यहाँ पे फिलिंग करते हैं और अच्छी तरीके से कॉम्पैक्ट करते हैं। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट लेयर आता है वो आता है जीएसबी। जीएसबी हमारा होता है ग्रेन्युलर सब बेस। इसकी अगर मैं थिकनेस की बात करूं तो लगभग 200 mm की इसकी थिकनेस है और इसे कहीं-कहीं पे ड्रेनेज लेयर भी कहा जाता है। अब ड्रेनेज लेयर क्यों कहा जाता है? क्योंकि यही वो लेयर है जो पानी को कैपिलरी एक्शन से ऊपर आने से भी बचाता है, साथ ही साथ ऊपर से आने वाला बारिश का पानी को नीचे सबग्रेड तक नहीं जाने देता है, जिससे कि हमारा जो वेल कॉम्पैक्टेड सबग्रेड है वो खराब नहीं होता और हमारे रोड में पॉटहोल्स बनने के चांसेस कम हो जाते हैं। इसके बाद आता है हमारा डब्ल्यू एम एम वन, जो कि हमारा वेट मिक्स मैकेडम।
पहले के जमाने में वेट मिक्स मैकेडम की जगह वाटर बाउंड मैकेडम का इस्तेमाल किया जाता था, जो कि उतना रिलायबल नहीं होता था और उतना लोड बेयर नहीं कर सकता था। इसलिए मॉडर्न जमाने में डब्ल्यू एम एम लेकर आए। इसमें हमारा स्टोन एग्रीगेट, स्टोन डस्ट और पानी के साथ मिला के हम इसे वेल कॉम्पैक्ट करते हैं। ये एक तरीके का हार्ड स्ट्रेटा हमें प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 125 एम एम का इसकी थिकनेस है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं, आप अगर अपना कैरियर हाईवे में परस्यू करना चाहते हैं तो कैसे आप अपनी स्किल को ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे दिवाली का समय आ गया है तो CivilGuruji ने आपकी पुकार सुन ली है। जैसे कि आप हमेशा कॉल करके और कमेंट कर कर कहते थे कि भाई ऑफर लेकर आओ, ऑफर लेकर आओ, तो CivilGuruji आपके लिए लेकर आया दिवाली सुपर सेविंग डेज, जो कि चलने वाला हमारा 24 से 31 अक्टूबर। तो कैसे इस ऑफर की मदद से आप अपने पैसे भी बचा सकते हैं और अपने कैरियर और स्किल को ग्रो कर सकते हैं, जिससे आप अपनी पसंदीदा कंपनी में जॉब पा सकते हैं। तो इसके बारे में बात करते हैं तो आपके लिए लेकर आए हम COPS Highway, जिसमें आपको हाईवे से रिलेटेड कंप्लीट ऑपरेटिंग प्रोसेस समझेंगे और इसके साथ साथ इसमें आपके इंक्लूड रहेगा हाईवे के लेयर्स, उसके सारे स्पेसिफिकेशन, सारी कंसीडरेशन, साथ ही साथ उसके बाद आएगा आपका सर्वे, इसके बाद आएगा एस्टिमेशन और कॉस्टिंग हमारा हाईवे का। बिल्कुल सही सुन रहे हैं, अभी तक हम सिर्फ बिल्डिंग का एस्टिमेशन निकालते थे, अब आप सीखेंगे COPS Highway में रोड का एस्टिमेशन और कॉस्टिंग कैसे निकालते, साथ ही साथ इसकी बिलिंग कैसे होती है ये भी आप सीखेंगे। तो मतलब जितना हमारा जीरो टू हीरो बनने का आपका जो सफर है ये COPS Highway बिल्कुल पूरा कर सकता है। तो इसमें क्या ऑफर है, तो इसका जो हमारा COPS Highway का जो रेट था वो था हमारा सत्रह हजार आठ सौ सैंतालीस रुपए, जिसे दिवाली ऑफर में लाया गया है चौदह हजार आठ सौ सैंतालीस रुपए में। यह हमारा लाइफ टाइम एक्सेस आपको इसका मिलने वाला है, मतलब कि इसकी एक्सेस आपके पास लाइफ टाइम रहने वाली है। इसके पहले आपको दो साल की एक्सेस मिला करती थी, बट इस ऑफर के साथ आपको मिलेगा लाइफ टाइम एक्सेस। आप 24 घंटे सातों दिन कितनी बार भी आप ये वीडियो अपना डाउट क्लियर करने के लिए देखना चाहते हैं आप देख सकते हैं। ये ऑफर सिर्फ लिमिटेड लोगों के लिए है जो कि फर्स्ट 470 कॉलर्स रहने वाले हैं उनके लिए रहने वाला है। अगर आप ये डिस्काउंट का और ऑफर का फायदा उठाना चाहते हैं तो आपको यूज करना है Coupon Code GURUJI। अब इसके साथ में आप अगर चाहते हैं कंस्ट्रक्शन ऑपरेटिंग प्रोसेस बिल्डिंग भी आपको मिल जाए, साथ ही साथ आप चाहते हैं कि आपको हाईवे कंस्ट्रक्शन का भी कंप्लीट ऑपरेटिंग प्रोसेस समझ में आ जाए, और इसके बाद में इंडस्ट्री की सबसे ज्यादा डिमांड में जो चल रहा है अभी कॉप्स फॉर बीम, अगर आप ये भी चाहते हैं तो ये तीनों आपको एक साथ कॉम्बो ऑफर में मिल जाएगा हमारे एसडीओ कोर्स के अंदर, जो कि लाइफ टाइम एक्सेस के साथ आने वाला है। और इसके साथ में ये ऑफर की जो वैलिडिटी है 24 से 31 अक्टूबर के बीच रहने वाली है। जैसे कि मैंने आपको बताया था COPS Highway में आपको फर्स्ट 470 कॉलर्स के लिए है, वही मैं आपको बताना चाहूंगा, जो हमारा एसडीओ का ऑफर है ये फर्स्ट 47 कॉलर्स के लिए ही है। अगर मैं डिस्काउंट की बात करूं तो हमारा एसडीओ का जो रेट था वो हुआ करता था सत्ताईस हजार आठ सौ सैंतालीस रुपए, जो कि दिवाली ऑफर में आपको मिलने वाला है चौबीस हजार आठ सौ सैंतालीस रुपए में। और मैं आपको बता देना चाहूंगा कि ये फर्स्ट 47 कॉलर्स के लिए ही होने वाला है। तो अगर आपको अभी भी कोई डाउट है या कोई कंफ्यूजन है तो नीचे दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और अपना फ्री काउंसलिंग हमारे एक्सपर्ट कैरियर गाइडेंस टीम के साथ बुक कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको कॉल करना है 9111001234 पर। साथ ही साथ मैं रिपीट कर देना चाहूंगा, ये ऑफर सिर्फ फर्स्ट 47 कॉलर्स के लिए है, तो लेट मत करिएगा। अगर आप फोर्टी एथ नंबर पर भी हैं तो आपको ये ऑफर नहीं मिलेगा, तो जल्द से जल्द कॉल करिए और इस ऑफर का फायदा उठाइए। तो दोस्तों, हर एक कोर्स के साथ आपको मिलने वाला है डेडिकेटेड एक सर्टिफिकेट जो प्रूफ करेगा कि आपने ये कोर्स किया है और आप इस कोर्स के हकदार हैं। ये सर्टिफिकेट के बाद आपके सर पर जो फ्रेशर का टैग लगा है वो बिल्कुल निकल जाएगा। तो ये कोर्स किसके लिए है, तो मैं आपको बता देना चाहूंगा, ये ऐसे इंजीनियर्स के लिए हैं जो अपने कैरियर में हाई पेइंग जॉब चाहते हैं, या ऐसे लोगों के लिए है जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हुए टाइम पैसा वेस्ट कर चुके हैं और अब चाहते हैं कि अपनी कैरियर में वही हाई पेइंग जॉब पाएं, या ऐसे इंजीनियर्स जो अभी डिप्लोमा बी या बीटेक कर रहे हैं और चाहते हैं कि बहुत कम एज में ही उनको कैरियर की वो ऊंचाई पा सके जिसके वो असल में हकदार हैं। तो जल्दी कॉल करिए 9111001234 पर। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट लेयर के बारे में। डब्ल्यू एम एम वन जो हमारी एक सौ पच्चीस एम एम की थी, इसके बाद आता है हमारा डब्ल्यू एम एम टू जो कि जिसकी थिकनेस हमारी फिर से एक सौ पच्चीस एम एम की है और इसमें जो हमारा एग्रीगेट साइज है डब्ल्यू एम एम वन से हम बढ़ाएंगे, लगभग पचहत्तर एम एम तक का एग्रीगेट हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। तो डब्ल्यू एम एम वन और डब्ल्यू एम एम टू हम अलग-अलग इसलिए करते ताकि ये वेल कॉम्पैक्टेड हो जाए। अगर मैं यहाँ पे सबग्रेड की बात करूं तो इसमें भी आपको 500 एम एम का पूरा मटेरियल एक साथ फिल करके नहीं कॉम्पैक्ट करना है, आपको लगभग 200 एम एम फिल करने के बाद कॉम्पैक्ट करना है और लास्ट लेयर आपकी 100 एम एम की रहेगी, जिससे कि ये वेल कॉम्पैक्ट हो जाए। और इसके बाद हमारी बिटुमिनस लेयर चालू हो जाती है जो कि हमारी डीबीएम डेंस बिटुमिन मैकेडम। ये बाकी की पहली Layers और इस लेयर में क्या डिफरेंस है, तो यहाँ पे हम एग्रीगेट के साथ इंट्रोड्यूस कर रहे हैं बाइंडर मटेरियल जो कि है हमारा बिटुमिन। बिटुमिन अलग-अलग ग्रेड का आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं, V G twenty, V G thirty या V G forty, according to जैसी रिक्वायरमेंट है, जैसी ट्रैफिक लोड वहां पे आने वाली है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हम बिटुमिन यूज करेंगे। अब यहां से हमारा सरफेस वेयरिंग कोर्स चालू हो गया और इसमें हमारा लास्ट कोर्स आता है बीसी, जो कि है हमारा बिटुमिन कंक्रीट का। यही वो हमारा सरफेस कोर्स रहता है जिस पे हमारी गाड़ियां चलती है। और इसकी थिकनेस की अगर मैं बात करूं तो लगभग 40 एम एम से लेके 50 एम एम तक रहती है। अगर आप कभी इंटरव्यू पर जाने वाले और आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या-क्या Layers आने वाली है, क्या-क्या Layers किसके बाद आती है, उसकी थिकनेस क्या रहती है, उसका वर्किंग क्या रहता है, तो इस video के बाद अब आप कंफ्यूज नहीं होंगे। अगर ये video पसंद आया हो तो इस video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो दोस्तों जाते जाते मैं बस कहना चाहूंगा, इंडिया एक इमर्जिंग डेवलपिंग कंट्री है जिसमें पोटेंशियल अनलिमिटेड है। अगर मैं मोदी जी के शब्द में कहूं तो इंडिया का अमृत काल चल रहा है। और अगर आप इस अमृत को चखना चाहते हैं तो अपनी स्किल को डेवलप करें, क्योंकि मार्केट और इंडस्ट्री सिर्फ स्किल पे चलती है और वो स्किल ही मांगती है। अगर आप अपनी स्किल डेवलप करना चाहते हैं तो 9111001234 पर कॉल करिए और अपना फ्री कैरियर काउंसलिंग बुक करिए, जिससे आपको अपने कैरियर की वो ऊंचाइयां छूने को मिलेगी जिसके आप असल में हकदार हैं। जाते जाते मैं बस कहना चाहूंगा, करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात गुरुजी के साथ। Until then, thank you so much.